बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Dear students, VU Academy YouTube channel की जानिब से मैं हूं मोहम्मद फैसल शहजाद। आज हम CS402 Theory of Automata इसकी थर्ड Assignment को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमें टास्क क्या दिया गया है, इस Assignment के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, उसके बाद हम Solution को देखेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड जितनी भी असाइनमेंट्स हैं वो सब Assignment मेरे चैनल पे अपलोड होती हैं, वो आप लोगों को मिल सकें। ऑब्जेक्टिव, इसमें ऑब्जेक्टिव जो बताया गया है उसमें ये चीज़ें हैं, कम्प्लीमेंट, यूनियन, इंटरसेक्शन, ये तीन चीज़ों का जो है यूजेज है इस Assignment के अंदर। एफ एस के ऊपर हमने ये चीज़ें अप्लाई करनी है, इन कंसेप्ट्स को अप्लाई करना है, और डी मॉर्गन्स लॉ का यूज़ भी इसमें है। डी मॉर्गन्स लॉ भी आप लोग पहले जानते हैं, इंटरसेक्शन, यूनियन और कम्प्लीमेंट भी हम मैथ में इन चीज़ों को यूज़ करते रहते हैं। अब हम यहाँ पे इनको एफ एस के ऊपर अप्लाई करेंगे और उसका आउटपुट देखेंगे, और डी मॉर्गन्स लॉ को भी प्रूव करना होगा इसमें। जी, इसमें ये हमारे पास क्वेश्चन मौजूद है। क्वेश्चन क्या है जी, प्रूव करना है आपने डी मॉर्गन्स लॉ को कि लैंग्वेज एल वन का कम्प्लीमेंट है यूनियन एल टू लैंग्वेज के कम्प्लीमेंट के साथ, फिर उन दोनों का अगेन कम्प्लीमेंट है, उसका जो यूनियन ले लेंगे, यूनियन के बाद फिर हमने उसका कम्प्लीमेंट लेना है, वो किसके इक्वल होगा, लैंग्वेज एल वन का इंटरसेक्शन एल टू के साथ अगर लिया जाए तो उसके इंटरसेक्शन के इक्वल होगा। जी, वो यहाँ पे बता रहा है कि where L one and L two are representative represented with F A one and F A two respectively. Language one को जो उसने एफ ए वन से रिप्रेजेंट किया हुआ है, ये एफ ए वन है, और लैंग्वेज टू को उसने एफ ए टू के साथ रिप्रेजेंट किया हुआ है यहाँ पे, और ये दोनों जो हैं हमारे पास मौजूद हैं। इसके ऊपर हमने कम्प्लीमेंट्स को अप्लाई करना है, फिर यूनियंस को अप्लाई करना है, और इसी तरह यहाँ पे हमने इनके इंटरसेक्शन को अप्लाई करना है, फिर हमने प्रूव करना है कि दोनों से जो भी ये हमने ऊपर कंसेप्ट इनको अप्लाई किया है, कम्प्लीमेंट लिया है या उनका यूनियन फिर इंटरसेक्शन, उसके बाद जो जनरेट होंगे दोनों एफ एस फाइनल वो दोनों इक्वल होंगे। जी स्टूडेंट्स, इस Assignment का Solution स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने क्या करना है कि एक साइड को ले लेते हैं, लेफ्ट साइड है और जिस तरह यहाँ पे एक राइट साइड मौजूद है, तो हम स्टार्ट करते हैं Solution. ये ऑलरेडी मैंने Solution फाइल कंप्लीट की हुई है, मैं आप लोगों को लाइन बाय लाइन और साथ साथ कंप्लीट जो है इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि आपको इस कंसेप्ट की समझ भी आ सके और Solution भी आप लोगों का कंप्लीट हो जाए। सबसे पहले हमारे पास ये एफ ए वन मौजूद है, ठीक है, जिसमें तीन स्टेट्स हैं और उनके लिए दो हमारे पास फाइनल स्टेट मौजूद हैं, वन एंड थ्री, और एक जो है हमारे पास यहाँ पे इनिशियल स्टेज है, स्टार्ट स्टेज है। इसमें सेकंड एफ ए जो हमें दिया गया है उसमें दो स्टेट्स हैं, पी वन और पी टू, और यहाँ पे वन टू थ्री के नाम दिए हुए हैं स्टेट को, और यहाँ पे एक फाइनल है और एक सॉरी एक स्टार्ट स्टेट है और एक ही फाइनल स्टेट है। यहाँ पे स्टार्ट एक थी लेकिन फाइनल दो स्टेट थी।
हमने पहले इसके राइट साइड को कंप्लीट किया। राइट साइड हमारे पास क्या है जी, एल वन का इंटरसेक्शन हम ले रहे हैं एल टू के साथ, ठीक है। तो इसके लिए ये हमें ट्रांजिशन टेबल क्रिएट किया है हमने। ये प्रीवियस लेक्चर्स में इसका कंसेप्ट गुजर चुका है, लेकिन मैं फिर भी यहाँ पे आप लोगों को रिवाइज़ कर देता हूँ। हमने पहले स्टार्ट किया है जी एक दो एफ एस का जब हमने इंटरसेक्शन लेना है तो हमने उन दोनों को मिला के न्यू स्टेट बनानी होती हैं। इसमें हम ये कर रहे हैं कि एफ ए वन और एफ ए टू की दोनों की इनिशियल स्टेट को सबसे पहले हम ले लेंगे। इसकी इनिशियल स्टेट या स्टार्ट स्टेट हम कह सकते हैं, सॉरी, इसकी स्टार्ट स्टेट जो है वो वन है और इसकी स्टार्ट स्टेट पी वन है, ठीक है। तो हमने वन कॉमा पी वन इन दोनों को ले लिया और इसको एक नई स्टेट का नाम दे दिया है जो कि जी वन है, ठीक है। तो उसको हम इनिशियल स्टेट भी डिक्लेयर करेंगे, ठीक है। दोनों क्योंकि इनिशियल सॉरी स्टार्ट स्टेट हैं, मैं इनिशियल का वर्ड भी यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, दोनों स्टार्ट स्टेट है, वन पे भी स्टार्ट है और पी वन पे भी स्टार्ट है, लेकिन वन जो है वो फाइनल भी है, लेकिन यहाँ पे फाइनल नहीं है। इंटरसेक्शन में हम बेसिकली क्या कर रहे होते हैं कि दोनों अगर इनिशियल स्टार्ट स्टेट होंगी तो हम न्यू स्टार्ट स्टेट को स्टार्ट कंसिडर करेंगे जो उन दोनों से मिलके बनेगी। अगर दोनों फाइनल होंगी तो न्यू स्टेट को फाइनल कहा जाएगा। अगर एक स्टार्ट है और दूसरी स्टार्ट नहीं है, या एक फाइनल है और दूसरी फाइनल नहीं है, तो हम उसको स्टार्ट या फाइनल स्टेट कंसिडर नहीं करेंगे। यहाँ पे पी वन और वन जो है दोनों स्टार्ट स्टेट हैं, इनिशियल स्टेट हैं, तो हम न्यू स्टेट को इनिशियल या स्टार्ट स्टेट डिक्लेयर करेंगे, लेकिन फाइनल नहीं करेंगे। ये हमारी ओल्ड स्टेट है, पहले से मौजूद है हमारे पास। अब आप हमने इसके ऊपर आगे रीडिंग करनी है ए की और बी की, क्योंकि यहाँ से हम ए रीड करके जा रहे हैं टू पे और यहाँ से हम ए रीड करके दोबारा इसके ऊपर हमारी रिकर्जन कह सकते हैं या लूप कह सकते हैं, उसके ऊपर ही हम मौजूद हैं पी वन पे। तो देखते हैं किस तरह हम इसको यूज़ कर रहे हैं। वन से हमने ए रीड किया है तो टू पे जा रहे हैं, पी वन से ए रीड किया है तो पी वन के ऊपर ही मौजूद है। ये देखें इसके ऊपर लूप लगा हुआ है, हमने ए को रीड करके यहीं पर रहना है और यहाँ से हम ए रीड करके टू पे जा रहे थे, तो ये हमारे पास एक नई स्टेट बन गई टू पी वन। इसको हमने नेम दे दिया जी टू का। नेक्स्ट टाइम देखते हैं कि जब यहाँ से हम बी रीड करेंगे, वन से हम बी रीड करके कहाँ पे जा रहे हैं टू पे, और यहाँ से बी रीड करके पी टू पे, तो ये हमारी नई स्टेट बनी टू पी टू। ये भी एक नई स्टेट है, इस, इस तरह का कम्बिनेशन पहले हमारे पास मौजूद नहीं है, क्योंकि हमारे पास ये कम्बिनेशन है one P one, two P one और ये बन गया टू पी टू। इसको हमने नेम दे दिया जी थ्री का। नेक्स्ट चलते हैं, अब हमने एक दूसरी स्टेट जी टू, उसके लिए ट्रांजिशंस देखनी है। वो हमारे पास क्या है, इसका कम्बिनेशन है टू पी वन। अब टू से हम रीड करेंगे ए को, टू से जब हमने ए को रीड किया तो वो टू के ऊपर ही मौजूद है, उसका लूप लगा हुआ है, ठीक है, ये टू भी मौजूद है। और पी वन पे जब हमने ए को रीड किया तो वो भी पी वन के ऊपर ही मौजूद है, तो ये सेम स्टेट दोबारा बन गई। तो हमने ये स्टेट, ये कम्बिनेशन को पहले नेम दिया हुआ है कौन सा, जी टू, जो कि यहाँ पे है।
तो हमने इसको भी Z2 का नेम देना है। न्यू हम स्टेट को लेबल या नेम तब देंगे जब वो कम्बिनेशन या वो नेम पहले हमारे पास मौजूद नहीं होगा। टू पी वन ऑलरेडी हमारे पास एक नए लेबल से असाइन हो चुका है ये स्टेट, तो हम इसको Z2 ही देंगे। नेक्स्ट देखते हैं, टू से हमने रीड करना है ए को, सॉरी बी को। टू से हमने बी को रीड करना है तो हम कहाँ पे जाएंगे, बी से रीड करके पी वन पे, सॉरी यहाँ पे टू से रीड करके थ्री पे, और पी टू दूसरा इसमें है पी वन, तो पी वन से हम बी को रीड करके पी टू पे। यहाँ पे हम देखें थ्री पे आ रहे हैं और पी टू पे आ रहे हैं, यहाँ से हम थ्री पे आए, टू से बी को रीड करके थ्री पे, और यहाँ से हमने टू को रीड करके पी टू पे गए, थ्री पी टू। ये भी एक नया कम्बिनेशन है, ये स्टेट ऑलरेडी हमने डिफाइन नहीं की हुई, तो इसको हम न्यू लेबल असाइन कर देते हैं जी फोर। जी टू को हमने देख लिया है, अब जी थ्री पे आ जाते हैं। जी थ्री हमारे पास ये था टू पी टू, ठीक है, टू पी टू। तो इसमें देखें हमारे पास टू में से हम ए को रीड करेंगे, टू से ए को रीड करके हम दोबारा टू पे ही रह जाते हैं, और नेक्स्ट जो हमारे पास मौजूद है पी टू, वहाँ से हम जब रीड करेंगे बी को, और सॉरी ए को, पी टू से ए को रीड करेंगे तो हम पी टू पर रह जाएंगे। तो यहाँ पे हमारे पास कम्बिनेशन बना टू पी टू, ठीक है, ये सेम वही कम्बिनेशन है जो कि जी थ्री को हम नेम दे चुके हैं, तो हम इसको जी थ्री ही रहने देंगे। और नेक्स्ट हम देखें टू से और पी टू से जब बी को रीड करेंगे, टू से हमने बी को रीड किया, थ्री पे चले गए, और यहाँ पे पी टू है, पी टू से बी को रीड किया, पी वन पे चले गए, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम देखें टू से बी को रीड करके हम थ्री पे आ रहे हैं, और यहाँ से हम बी को रीड करके पी वन पे जा रहे हैं, तो ये हमारा नया कम्बिनेशन बना थ्री पी वन, और इसको हमने नेम दे दिया है या लेबल असाइन कर दिया इस पर जी फाइव, क्योंकि ऑलरेडी ये कम्बिनेशन हमने नहीं लेबल किया हुआ। अब जी थ्री के बाद हम देखते हैं जी फोर। जी फोर हमारे पास कम्बिनेशन यहाँ पे डिक्लेयर है, हमने इसको डिफाइन कर दिया था थ्री पी टू, थ्री और पी टू। अब थ्री से जब हम ए को रीड करेंगे वन पे जाएंगे, ठीक है, तो हमने यहाँ पे इस स्टेट को वन डिक्लेयर किया, वन यहाँ पे लिख दिया, और फिर पी टू से जब हम ए को रीड करेंगे, पी टू से ए को रीड करके हम पी टू पे ही मौजूद हैं, तो यहाँ पे हमने वन पी टू, इसको हमने नया लेबल असाइन कर दिया जी सिक्स, क्योंकि ऑलरेडी ये डिफाइन नहीं हुआ हुआ था। अब थ्री पे हमने बी रीड करना है, थ्री पे बी रीड किया है तो वापस हम कहाँ पे जा रहे हैं कि स्टेट पे टू पे, तो यहाँ पे हमारा एक टू कम हो गया, और दूसरा जो हमारे पास है पी टू, पी टू से जब हमने बी को रीड किया तो पी वन पे जा रहे हैं, तो हमारे पास टू पी वन ये कम्बिनेशन बन रहा है नया, ठीक है, और ये ऑलरेडी डिफाइन है टू पी वन यहाँ पे, तो इसको हमने लेबल किया हुआ है जी टू से, तो यहाँ पे भी जी टू ही रहने देंगे। इसके बाद हमने जी फाइव स्टेट को देखना है, जी फाइव हमारे पास मौजूद है जी यहाँ पे, थ्री पी वन। अब थ्री से जब हम ए को रीड करेंगे, थ्री से ए को रीड करके हम कहाँ जा रहे हैं, वन पे, और साथ दूसरा हमारे पास है, दूसरी स्टेट है पी वन, तो पी वन से ए को रीड करके हम दोबारा पी वन पे ही मौजूद हैं। तो हमारे पास कम्बिनेशन बना वन पी वन, जो कि बिल्कुल हमारी इनिशियल स्टार्ट स्टेट थी वन पी वन, तो उसको हमने जी वन का नेम दिया हुआ था, तो वही यहाँ पे हम लेबल असाइन कर देंगे। इसके बाद हम थ्री देखते हैं, हम उससे बी रीड करते हैं थ्री से, तो बी रीड करके हम टू पे जा रहे हैं, और दूसरा हमारे पास पी वन है, वहाँ से बी रीड करके हम टू पे जा रहे हैं, मतलब कि पी टू पे टू पी टू हमारे पास कम्बिनेशन बनेगा, ठीक है। ये देखें टू पी टू, और ये इसको भी हम ऑलरेडी डिफाइन कर चुके हैं यहाँ पे जी थ्री से, ये देखें सेम, तो इसको हम जी थ्री का नेम दे देंगे। अब आ जाते हैं हम जी जी सिक्स पे। जी सिक्स हमारे पास ये कम्बिनेशन था वन पी टू, तो वन पी टू को हम लेके स्टार्ट करते हैं। हम यहाँ से ए रीड करेंगे वन से, वन से ए रीड करने पे हम टू पे जा रहे हैं, और पी टू से ए रीड करने पे हम पी टू पे ही मौजूद है, मतलब कि टू पी टू ये हमारे पास कम्बिनेशन बना है टू पी टू, इसको भी हमने ऑलरेडी लेबल दिया हुआ है जी थ्री, तो सेम लेबल यहाँ पे असाइन कर देंगे कि न्यू स्टेट जनरेट नहीं हो रही अब यहाँ पे। नेक्स्ट हम देखते हैं वन पी टू से बी रीड करते हैं, वन से बी रीड किया तो हम टू पे चले गए, और पी टू से बी रीड किया तो हम पी वन पे आ गए, तो टू पी वन ये लेबल भी ऑलरेडी हम डिफाइन कर चुके हैं टू पी वन जी टू, तो यहाँ पे आके हमारी स्टेट क्लोज हो गई। ये क्लोज कैसी हुई, जब तक आपके जितने भी ये न्यू स्टेट जनरेट हो रही हैं इनके इंटरसेक्शन से हमने उनके तमाम के लिए ट्रांजिशन शो करनी है। जैसे हमने यहाँ जी वन से स्टार्ट किया था, जी टू न्यू जनरेट हुआ, जी थ्री न्यू जनरेट हुआ, तो फिर हमने दोनों के लिए ट्रांजिशन चेक की, टू के लिए भी थ्री के लिए भी। जब टू और थ्री के लिए कर रहे थे तो हमारे पास जी फोर और जी फाइव जनरेट हो गए, तो फिर हमने जी फाइव और फोर दोनों के लिए किया। जब जी फोर हम कर रहे थे तो जी सिक्स एक न्यू स्टेट जनरेट हुई, हम जी सिक्स को लेके भी हमने उसका कम्बिनेशन बना लिया, और यहाँ पे आके कोई भी ऐसी न्यू स्टेट जनरेट नहीं हुई, जो भी जनरेट हो रही है वो प्रीवियस में से थी, तो हमने उसको कंप्लीट कर लिया। ये हमारा ट्रांजिशन टेबल है फॉर इंटरसेक्शन। इसमें जो चीज़ें यूनियन और इंटरसेक्शन में डिफरेंस है मैं यहीं पे आपको बता देता हूँ। स्टेट को हमने इसी तरह ही लेके चलना है, टेबल हमने इसी तरह बनाना है। सबसे मेन डिफरेंस इसमें यही है कि इंटरसेक्शन के अंदर जो हमारी फाइनल स्टेट या स्टार्ट स्टेट होगी वो उस सूरत में होगी जब दोनों स्टेट, जिस तरह यहाँ पे फर्स्ट एक एफ ए की स्टेट है वन की, जो हमारा एफ ए वन है उसकी स्टेट का नेम जो है वन है, और एफ ए टू की स्टेट का नेम पी वन है। जब दोनों पे इनिशियल या स्टार्ट होगा तो न्यू स्टेट स्टार्ट होगी, जब दोनों पे फाइनल होगा तो न्यू स्टेट फाइनल होगी। यहाँ स्टार्ट में मैंने बताया था। अब यहाँ पे देखिए मैंने जी फोर और जी सिक्स को भी फाइनल कहा हुआ है। क्यों कहा हुआ है? थ्री पी टू, अब देखें यहाँ से थ्री फाइनल है और पी टू फाइनल है, तो इस वजह से ये न्यू स्टेट को हमने फाइनल बनाया है। अब इसी तरह जी सिक्स वन पी टू, यहाँ से देखें वन फाइनल है और पी टू फाइनल है, तो इन दोनों से जनरेट होने वाली न्यू स्टेट भी हमारी फाइनल होगी। बाकी आप जितनी भी देख लें two P two, two P one, ठीक है, वन पी वन या थ्री पी वन, इन दोनों में से एक तो फाइनल हो सकती है, दूसरी नहीं होगी, या दोनों ही फाइनल नहीं होगी। तो ये उस सूरत में हमने क्या करना है कि सिर्फ उन स्टेट्स को हमने फाइनल डिक्लेयर करना है जहाँ पे दोनों एफ एज़ की जो स्टेट्स हैं वो फाइनल होंगी या इनिशियल होंगी, तो इनिशियल डिक्लेयर करेंगे। तो ये हमारा टेबल जनरेट हुआ। अब इसी को लेके फिर हमने आगे एफ ए बनाना है जो कि इन दोनों के इंटरसेक्शन से जनरेट हो रहा है। यहाँ पे हमारे न्यू लेबल्स बन गए Z one, Z two, Z three, ठीक है, जी फोर, जी फाइव, इसी तरह सो ऑन। हमने जी सिक्स तक जाना है। ये हमने इसके एफ ए जनरेट किया है, इसमें हमने जी वन से स्टार्ट किया है और ये जी सिक्स तक हमारी स्टेट्स हैं। आप इस एफ ए को कोशिश करें खुद ड्रा करें, क्योंकि ट्रांजिशन टेबल आपका सेम बनेगा, ठीक है। इसमें कोई, हाँ, बल्कि इसमें आप जो है लेबल्स थोड़ा डिफरेंट कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं होता कि आपने इसी सीक्वेंस के साथ लेबल्स को असाइन करना है। एक तरीका ये भी यूज़ किया जाता है कि जितनी भी ओल्ड स्टेट है हमारे पास, ठीक है, उनको लेके उनके उसके कम्बिनेशंस को लेके हम पहले ही Z one, Z two, Z three assign कर सकते हैं। वो अब टाइम थोड़ा है, मैं यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं कर सकता। आप अपना लेक्चर देखिएगा जिसमें ये ट्रांजिशन टेबल जनरेट कर रहे हैं, वहाँ से आपको ये समझ आ जाएगी कि हम वो मेथड भी यूज़ कर सकते हैं कि जितनी ओल्ड स्टेट है हमारे पास उनके कम्बिनेशन से हम पहले से ही असाइन कर देंगे कि ये Z one, Z two, Z three, Z four है, और जो न्यू जनरेट होगी उसको फिर हम ड्यूरिंग क्रिएटिंग ट्रांजिशन टेबल वहाँ पे फिर हम उसको जो है वो लेबल असाइन कर सकते हैं। जी स्टूडेंट्स, यहाँ पे फिर हमने इस ट्रांजिशन टेबल के अगेंस्ट ये एफ ए क्रिएट किया है। जी वन से ए रीड कर रहे हैं तो जी टू पे जा रहे हैं। ये कैसे, जी वन से ए रीड किया जी टू पे, बी रीड किया तो जी थ्री पे, ठीक है, वन यहाँ पे, ए यहाँ पे और बी जो है ये यहाँ पे जी थ्री पे जा रहा है, ठीक है, ए जी टू पे, बी जी थ्री पे। नेक्स्ट देखते हैं जी टू से ए को रीड किया तो हमने जी टू पे ही रहना है और बी को रीड करके हमें क्या करना है, जी फोर पे जाना है। तो यहाँ पे देखें ए से हमने उसके ऊपर लूप लगा दिया और बी को रीड करके हम जी फोर पे जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट जी थ्री के लिए देखा जाए तो ए को रीड करके जी थ्री पे, मतलब कि उसके ऊपर लूप लग जाएगा, और बी को रीड करके जी फाइव पे जाना है। तो यहाँ पे देखें ए को रीड करके लूप लगा दिया, बी को रीड करके हम जी फाइव पे चले गए। जी फोर की स्टेट्स देखते हैं, उसकी रीडिंग करते हैं। जी फोर से हम ए को रीड करके जी सिक्स पे और बी को रीड करके जी टू पे। जी स्टेट यहाँ पे हम देखें तो हम ए को रीड करके जी सिक्स पे जा रहे हैं और बी को रीड करके जी टू पे जा रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। जी सिक्स और जी टू, यहाँ से हम सिक्स पे गए और यहाँ से हम जी टू पे आ गए। अब नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास जी फाइव, जी फाइव से ए को रीड करके जी वन पे और बी को रीड करके जी थ्री पे। जी ए को रीड करके हम जी वन पे चले गए यहाँ से और बी को रीड करके हमने जी थ्री पे चले गए। अब लास्ट स्टेट हमारे पास रह गई है जी सिक्स और फिर उसमें से हमने ए को रीड किया है तो जी थ्री पे, बी को रीड किया है तो जी टू पे। तो यहाँ से देखें ए को रीड करके जी थ्री पे और बी को रीड करके जी टू पे। ये देखें Z three and Z two, तो यहाँ से फिर हम Z three and Z two, तो ये हमारी एफ ए जनरेट हुई है अगेंस्ट लैंग्वेज वन का इंटरसेक्शन लैंग्वेज टू के साथ, उससे हमने ये जनरेट किया है। आप इनके लेबल्स को मॉडिफाई कर सकते हैं थोड़ा सा, ज़रूरी नहीं जिस तरह मैंने अब इसको जी वन कहा है, ये जी टू है, जी थ्री है। अब आपका स्टार्ट तो जी वन ही होगा, लेकिन उसके बाद रिमेनिंग जो है वो आपके थोड़े बहुत चेंज हो सकते हैं अगर आप ट्रांजिशन टेबल उस लिहाज से जनरेट करेंगे अपना। उसके लिए मैंने आपको रिकमेंड किया कि आप लेक्चर्स में जाएंगे तो आपको वहाँ से समझ आ जाएगी कि आप वो दूसरा मेथड भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि टाइम काफ़ी लगेगा इसको एक्सप्लेन करने में और मैं वीडियो में नहीं कर सकता। अब नेक्स्ट आ जाते हैं कि हमने कंप्लीमेंट लेने थे और उनका फिर हमने यूनियन फाइंड करना था। हमारे पास लैंग्वेज वन जो है उसका ये मौजूद है हमारे पास कंप्लीमेंट, हमारे पास ओरिजिनल जो है वो ये है, ठीक है, और उसका कंप्लीमेंट ये है। अब इसमें कंप्लीमेंट में डिफरेंस क्या होता है? कंप्लीमेंट में बेसिकली हमने ये करना होता है कि जो स्टेट एफ ए में फाइनल है उसको हम नॉन फाइनल कर देंगे और जो फाइन नॉन फाइनल है उसको हम फाइनल बना देंगे। देखें यहाँ पे वन और थ्री दोनों फाइनल नहीं है और टू फाइनल है। अगर हम ओरिजिनल देखेंगे तो यहाँ पे वन और टू दोनों फाइनल हैं और ये फाइनल नहीं है। तो मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ। देखें वन और थ्री दोनों फाइनल हैं और टू फाइनल नहीं थी, तो हमने जब कंप्लीमेंट लिया तो क्या किया, इसको भी नॉन फाइनल कर दिया, इसको भी नॉन फाइनल कर दिया, सिर्फ इसको फाइनल बना दिया। ये देख सकते हैं आप, ये इस एफ ए का कंप्लीमेंट आ गया। सेम ही हमने सेकंड किया है कि हमने यहाँ पे ये इनिशियल थी, ये फाइनल थी, इसको नॉन फाइनल कर दिया और इसको फाइनल बना दिया, तो ये हमारे पास लैंग्वेज टू का कंप्लीमेंट आ गया। अब इसके लिए हमने यूनियन फाइंड करना है, तो इन दोनों एफ एस को लेके हमने यहाँ पे ये ट्रांजिशन टेबल जनरेट किया। सारा प्रोसेस वही है जो मैंने आपको पहले डिस्क्राइब किया है एक एक लाइन करके, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस वही है जो मैंने बताया था कि यूनियन और इंटरसेक्शन में डिफरेंस हो सकता है। अब यहाँ पे फाइनल स्टेट को लेके हमारा या इनिशियल स्टेट को लेके हमने ये करना है। फाइनल स्टेट हमारे पास देखें मल्टीपल टाइम मौजूद है, यहाँ पे भी है, ठीक है, और यहाँ पे भी है। तो इन दोनों में से जिस एक में भी फाइनल स्टेट होगी तो हम उस न्यू स्टेट को फाइनल डिक्लेयर करेंगे। जैसे देखिए ये जी टू है, यहाँ पे टू पी वन है। अब यहाँ पे देखें टू पे भी फाइनल है और वन पी वन पे भी फाइनल है, तो हम इसको फाइनल डिक्लेयर कर रहे हैं। जी थ्री को देखें तो टू पी टू, अब देखें यहाँ पे टू फाइनल है लेकिन पी टू फाइनल नहीं है, लेकिन फिर भी हम इसको डिक्लेयर कर रहे हैं ड्यू टू यूनियन। अगर यहाँ पे इंटरसेक्शन होता तो ये टू और पी टू का कॉम्बिनेशन हमें फाइनल स्टेट नहीं देता। नेक्स्ट देखते हैं जी फोर थ्री पी टू। अब देखें थ्री नॉन फाइनल है, पी टू नॉन फाइनल, दोनों नॉन फाइनल है, फिर हम इसको फाइनल नहीं बनाएंगे। दोनों में से एक भी फाइनल होती तो फिर हम इसको भी फाइनल डिक्लेयर कर देते। जी फाइव यहाँ पे three P one, P one final है और थ्री नॉन फाइनल है, लेकिन इन दोनों के कॉम्बिनेशन से हमें फाइनल स्टेट जनरेट होगी। और इसी तरह जी सिक्स वन पी टू और one non final, P two non final, तो इस वजह से ये फाइनल नहीं होगी। तो ये हमारा ट्रांजिशन टेबल बाकी सारा सेम टू सेम वही है जो कि ऊपर हमने डिस्कस किया है। जस्ट इसमें यूनियन और इंटरसेक्शन में जो डिफरेंस है वो नॉन फाइनल स्टेट का ही है। बाकी आपने उसी प्रोसेस को फॉलो करके इसको कंप्लीट करना है, क्योंकि हमारे पास जो इनका कम्बिनेशन है ट्रांजिशंस का वो सेम वही है। हमने जब कंप्लीमेंट लिया तो जस्ट हमने फाइनल इनिशियल स्टेट को ज़रा छेड़ना होता है, बाकी हमने ट्रांजिशंस को नहीं छेड़ना। तो ये जो टेबल जनरेट होता है ये ट्रांजिशन से जनरेट होता है कि हम आप एक स्टेट से ए रीड करेंगे तो कहाँ जाएंगे, बी रीड करेंगे तो नेक्स्ट की स्टेट पे जाएंगे। तो ये आपका यूनियन का टेबल है। अब इससे फिर हमने जनरेट किया है ये वाला एफ ए, दोनों का यूनियन लिया तो ये हमारे पास एफ ए जनरेट हुआ। इसमें हमारे पास देखें मल्टीपल फाइनल स्टेट्स हैं ड्यू टू टेबल कि हमने Z one, Z two, Z three and Z five इन सबको फाइनल बनाना है। वन और two, three and five, four और सिक्स नहीं बनेंगे। अब ये हो गया इनके कंप्लीमेंट यूनियन, पहले कंप्लीमेंट लिया फिर उनका यूनियन लिया। हमारे पास एक्चुअली यहाँ डिमॉर्गन्स लॉ में क्या है, एल वन का कंप्लीमेंट यूनियन एल टू का कंप्लीमेंट, दोनों का जब यूनियन ले लेंगे आफ्टर कंप्लीमेंट तो फिर उसका ओवरऑल फिर हमने कंप्लीमेंट लेना है। तो वो फिर देखें हम यहाँ पे एंड पे इस का इस स्टेट का फिर हम कंप्लीमेंट ले रहे हैं। यहाँ पे ये देखें इस दोनों को हमने यूनियन ले चुके थे। अब कंप्लीमेंट में हमने सिर्फ क्या करना है, जैसे स्टार्ट में लिया था जो स्टेट फाइनल है उसको नॉन फाइनल कर देंगे, जो नॉन फाइनल है उसको फाइनल कर देंगे। यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये चार स्टेट फाइनल हैं, ये दो नॉन फाइनल है, तो हम इन चारों को नॉन फाइनल कर देंगे, सिर्फ इन दो को फाइनल बनाएंगे। तो ये देखें आप इन चारों को हमने नॉन फाइनल कर दिया, यहाँ पे प्लस साइन नहीं है, और इन दोनों को हमने फाइनल डिक्लेयर कर दिया। तो अब अगर हम देखें ये हमारा लेफ़्ट साइड का एफ ए है, ठीक है, और ये हमारे पास जो स्टार्ट में हमने बनाया था ये राइट साइड का एफ ए है। इन दोनों को अगर आप देखेंगे ये दोनों इक्वल एफ ए हैं, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। इनिशियल और फाइनल स्टेट और इनकी ट्रांजिशंस सेम एज हैं जो हमने अभी लास्ट में देखा था। तो यही हमारा डिमॉर्गन्स लॉ का प्रूफ था कि हमने दो लैंग्वेज के अगेंस्ट जो एफ ए थे उनका हमने इंटरसेक्शन लिया और दूसरी तरफ उन दोनों एफ एस का पहले हमने कंप्लीमेंट लिया और फिर उनका यूनियन लिया और फिर जो हमारे यूनियन से एफ ए जनरेट हुआ फिर हमने उसका कंप्लीमेंट लिया, तो हमारे पास जो एफ ए जनरेट हुआ वो इसके इक्वल था। तो जी स्टूडेंट्स ये आपकी कंप्लीट Assignment थी। अब मैं आपको कुछ और चीज़ें बताता हूँ ताकि आपकी Assignment आसानी से मुकम्मल हो जाए। सबसे पहली बात यह है कि आप एफ ए कैसे जनरेट करेंगे, ये कैसे बनाएंगे। इसके लिए आपके पास दो तीन मल्टीपल ऑप्शंस हैं। सबसे पहले तो यह है कि आप इसको पेंट में ड्रा कर सकते हैं। आपके लैपटॉप वहाँ पे आप इस पेंट को ओपन कर लें और ये शेप्स मौजूद होते हैं, जैसा ये सर्कल है, ठीक है, आप इसको लें, इसको ड्रा करते जाएँ। ये इसकी लाइन जो है हम इसको थोड़ा बारीक कर लेते हैं, ये देखें, ठीक है। आप इसको ड्रा कर सकते हैं। यहाँ से ये सिलेक्ट का ऑप्शन होता है, आपने इसको जहाँ पे मूव करना हो कॉपी पेस्ट करना, जिस तरह मैं इसको कॉपी करता हूँ, आपने एक ही साइज़ के अगर बनाने तो मल्टीपल यहाँ पे स्टेट्स को आप ड्रा कर लें। और ये हमके पास लाइन का ऑप्शन है, आप यहाँ से लाइन पे जाएँ और इनको आप एरो असाइन करते जाएँ, जिस तरह भी आप बना सकते हैं। इसके अंदर अगर आपने टेक्स्ट लिखना है, कोशिश करें कि टेक्स्ट आप अलग से लिख लें। जिस तरह मैं यहाँ पे अगर इसको जी वन कह देता हूँ, इसको लिखें और फिर इसको यहाँ से कॉपी कर लें उतना सा, ठीक है। इसको यहाँ से हम जी, तो यहाँ इस तरह आप इन स्टेट्स को नेम दे सकते हैं। यहाँ से आप टेक्स्ट लिख लें, ये शेप्स को यूज़ कर लें, कलर यूज़ करना है कलर कर लें, लाइंस को यूज़ करके आप यहाँ पे ड्रा करें और इसको सेव कर लें। सबसे बेहतर ऑप्शन ये है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन आपके पास ये मौजूद है कि आप यहाँ से एक वेबसाइट है जिसका मैं पहले भी आप स्टूडेंट्स को बताता रहता हूँ कि यहाँ से आप ऑनलाइन कोई भी डायग्राम ड्रा कर सकते हैं। इसका नेम है ड्रा डॉट आई ओ, ठीक है, आई ओ। आप इसको ओपन करें, यहाँ पे जाएँ, create create new diagram, create पे चले जाएँ। पहले आप उसका बैकअप सेव कर लें, क्योंकि आप जब उसको सेव करेंगे तो फाइल आपके साथ साथ आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में सेव होती रहेगी। यहाँ पे आपके पास ये सारे टूल्स मौजूद हैं, जिस तरह ये सर्कल है, ठीक है, आप इसको लिखें, इसके ऊपर आप डबल क्लिक करें, इसके अंदर कोई भी टेक्स्ट लिख लें आप, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे ये एरो साइन मौजूद हैं, ठीक है, आप इसके एक टेल को या हेड को पकड़ के आप जिस तरह भी मूव करना चाहें कर सकते हैं। आप यहाँ से भी कॉपी पेस्ट कर सकते हैं इनको, ठीक है। ये इस तरह आप इनको यूज़ करके अपनी Assignment कंप्लीट कर सकते हैं, एफ एस बना सकते हैं। दूसरा मैंने आपको रिकमेंड किया था कि आप स्टूडेंट्स ट्रांजिशन टेबल थोड़ा डिफरेंट जनरेट कर सकते हैं, आपके पास ऑप्शन है। अगर आप सेम भी जनरेट करेंगे कोई इशू नहीं है इसमें, लेकिन अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इनकी स्टेट्स के नेम चेंज हो जाएंगे। जिस तरह हमने यहाँ पे इस कम्बिनेशन को जी टू का नेम दिया तो आप जी टू के अलावा कोई और भी दे सकते हैं। वो किस तरह कि आप इनके नेम जो है वो ओल्ड स्टेट के कम्बिनेशन को पहले दे लें और न्यू जनरेट हो रही होंगी वो बाद में दे लें। आप एफ ए की जनरेट करने की तरतीब चेंज कर लें। जिस तरह मैंने ये एक रैंडमली जनरेट किया है कि आपकी ये स्टेट जी वन यहाँ पे है, जी टू इधर है, जी थ्री इधर है, ये ये फोर, ये फाइव, सिक्स, इस तरह आप इनको थोड़ा डिफरेंट वे में प्लेस करके इसका भी आप कम्बिनेशन बना के थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा। आप सेम टू सेम इसको कॉपी करके इसी जगह पे ना बनाइएगा। और इसके अलावा ये है कि आप कोशिश करें कि Assignment को ख़ुद टाइप करें, खुद कंप्लीट करें। बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट होती है कि फ़ाइल को अपलोड कर दें। मैं फ़ाइल लाजमी अपलोड करता हूँ, पहले भी अभी भी कर दूँगा, लेकिन आप कोशिश किया करें कि आप आधा घंटा लगा के अपनी Assignment को इसको समझ के खुद कंप्लीट करें, ताकि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाए, आपको ये चीज़ें और कंसेप्ट मज़ीद अच्छे हो जाएँ और आपको समझ भी इस चीज़ों की आ जाए। क्योंकि आपने बाद में इसका एग्ज़ाम भी देना होता है जब बाकी क्विज़ वगैरह, तो बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ से सीखने को मिल जाती हैं Assignment से। आप एज it is इसको कॉपी करेंगे तो फिर आपको सीखने के लिए कुछ नहीं मिलेगा। Assignments Solution provide करने का मकसद ये होता है कि आपको स्पेसिफिक टॉपिक के बारे में गाइड कर दिया जाए, पढ़ा दिया जाए और आपको Solution की गाइडलाइंस और Solution भी प्रोवाइड कर दिया जाए ताकि आप आसानी से अपने इस Assignment के Solution को कंप्लीट कर सकें। तो जी स्टूडेंट्स, ये आज की हमारी Assignment थी CS402 Theory of Automata Assignment No. 3। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, आपके लिए ये हेल्पफुल है, तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। Thank you, अल्लाह हाफिज़।